दूसरे टेस्ट मैच में जब जोनी ब्रेट्सो को आउट दिया गया तो जोनी ब्रेट्सो से पुछा गया कि आप इस परकार से किसी भी मैच में आउट करना चाहेंगे किसी भी बल्लेवाज को तो जोनी ब्रेट्सो ने साप इंकार किया उन्होंने साप कर दिया कि नहीं मैं इस तरह से किसी भी प्लेयर को इस तरह से आउट नहीं कर सकता खासकर को आपको बता दे कि कल लॉट्स में खिले गए मुकावले में पांच में दीन एस्टेया ने इंगलेंड को 43 रनों से हरा दिया वहीं जोनी ब्रेट्सो के रन आउट पे कई सवाल उठते हुए दिखाये दिये जोनी ब्रेट्सो जोकी लाश्ट बॉल पे अपने बिकेट को गवाब आटे हुए एलेक्स केरी ने स्टम को उरा दिया लॉट्स मैदान पे तिरपनमा आउवर अपना कर रहे हैं केमरेन ग्रीन के आखरी बॉल पे जोनी ब्रेट्सो रन आउट हो जाते हैं एलेक्स केरी उन्हें स्टम करते हुए आउट कर दिते हैं आपको बता दी कि केमरेन ग्रीन का वह ओभर जोकी लाश्ट था जोनी प्रेट्स तो अपने नन स्ट्राइक पे उद्रे बेन स्टोक से जाके बात करना चाह रहे थे उसी बीच इलक्स केरी ने केमरें गिरिंग के अखरी बॉल को उठाकर स्टम को टच कर दिया हैस इस बात को लेकर के काफी भीवाद मैच में देखाए दिये वही एस्टेलियाई फैंस हो या पिर इंगलेंड के फैंस आपस में मैदान पर ही लॉट्स के मैदान पे भीर गये हैं और एस्टेलियाई टीम को बहुत बुरी कहने रगे हैं इस बात को लेकर के और कल के हुए मैच के विवाद के बीच काफी आक्रोज देखा गया वहीं भार्टियाई टीम के लेफ्ट हैंड बल्लेवाज गौतम गंबीर ने जोनी ब्रेट्सो का सपोर्ट किया बुला स्प्रीट आफ दगेम कहां है अस्टेलिया सायथ ये चीज भूल चुकी है आपको बता दे कि ऐसे मुकाबले में किसी भी परगार के कप्तान को कदम उठाना चाहिए खास करके पैट्स कमीज अस्टेलिया के जो की कप्तान है एसेज के मैच में अगर वो चाते तो इस्प्रीट आफ दगेम दिखा सकते थे उन्हें जोनी ब्रेट्सो को बापस बुला सकते थे और उन्हीं बल्लेवाजी करने के लिए मौका दे सकते थे वो सकता था कि कल के मुकाबले में एसेज में जो की उन्हेने इस परकार से मैचों में आवरिनस जोनीब्रेट्सो को दिखाना भारी नुकसान पर सकता है तो उन्हें उस परकार से जोनीब्रेट्सो को आउट क्या LX Carry के लिए अच्छा है और आने वारे क्रिकेट के लिए रहीचन अस्विन ने कहा कि आप किसी भी मुकावले में इस पकार की आउट कर सकते हैं Awareness दिखा सकते हैं वही जोनी बेटसों ने इस पकार का Awareness दिखाया और वो क्रिट से बाहर निकल गया